Hi guys, welcome my channel JMS Study Point. और आज हम Music के VVI objective question answer पढ़ेंगे। आप सभी के कमेंट्स पे Music का वीडियो लेकर आई हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, स्वरों को कितने वर्गों में बांटा गया है? स्वरों को कितने वर्गों में बांटा गया है? दो वर्गों में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, संगीत का आधार किससे माना जाता है? संगीत का आधार किसे माना जाता है? स्वर को। इसका राइट आंसर होगा स्वर, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, सबसे अधिक मात्राओं वाला ताल कौन सा है? सबसे अधिक मात्राओं वाला ताल कौन सा है? तीन ताल। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, तीन ताल। अगला क्वेश्चन, कृष्ण राव शंकर का जन्म कब हुआ? कृष्ण राव शंकर का जन्म कब हुआ था? तो 26 जुलाई उन्नीस अठारह सौ चौरानवे में हुआ था। 26 जुलाई अठारह सौ चौरानवे में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित कृष्ण राव थे। पंडित कृष्ण राव क्या थे? संगीतज्ञ थे, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, पंडित कृष्ण राव की मृत्यु कब हुई? पंडित कृष्ण कृष्ण राव की मृत्यु 2 मार्च उन्नीस सौ नवासी को हुई। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, रागों की उत्पत्ति किससे हुई? रागों की उत्पत्ति किससे हुई? तो थाट से। ऑप्शन सी नहीं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर का जन्म कब हुआ? पंडित ओमकार नाथ ठाकुर का जन्म 25 जून 1880 में 80 को हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, 25 जून 1880 को। अगला क्वेश्चन, मियां तानसेन ने किस राग की रचना की? मियां तानसेन ने मियां मल्हार राग की रचना की। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, मियां मल्हार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, षडज ग्राम की कितनी मूर्छनाएं होती हैं? तो सात। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, सात मूर्छनाएं होती हैं। अगला क्वेश्चन, अलाउद्दीन के पिता का क्या नाम था? अलाउद्दीन के पिता का नाम साधु खां था।
ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, अलाउद्दीन के दादा का क्या नाम था? अलाउद्दीन के दादा या बाबा का क्या नाम था? तो मदार खां था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, कोमल स्वर कितने होते हैं? कोमल स्वर कितने होते हैं? तो चार होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन चौदह मात्रा की ताल है? तिलवाड़ा में सोलह और चौताल में बारह मात्राएँ होती हैं और धमार में चौदह मात्राएँ और तीन ताल में सोलह मात्राएँ। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा धमार, इसमें चौदह मात्रा होती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, बड़े गुलाम अली खां का जन्म कब और कहाँ हुआ था? बड़े गुलाम अली खां का जन्म 1901 में लाहौर में हुआ था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा 1901 में लाहौर में। अगला क्वेश्चन, नृत्य सम्राट गोपी किशन किस नृत्य से संबंधित थे? नृत्य सम्राट गोपी किशन किस नृत्य से संबंधित थे? तो तांडव, तांडव नृत्य से संबंधित थे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा तांडव। अगला क्वेश्चन, सबसे कम मात्राओं वाला ताल कौन सा है? सबसे कम मात्राओं वाला ताल कौन सा है? तीन ताल में सोलह मात्राएँ होती हैं और चार ताल में बारह और कहराव में आठ और दादरा में छह। तो सबसे कम दादरा ताल में सबसे कम मात्राएँ होती हैं छह। तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, उस्ताद फैजा खां किस घराने से आते थे? उस्ताद फैजा खां किस घराने से आते थे? तो आगरा से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा आगरा। बाउल लोक संगीत किस प्रदेश का है? बाउल लोक संगीत बंगाल प्रदेश का है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, ध्रुपद को किस घराने का गायक कहा जाता है? ध्रुपद को किस घराने का गायक कहा जाता है? ध्रुपद को आगरा घराने का गायक कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन।
राग बिहाग की जाति क्या है? राग बिहाग की जाति औरव संपूर्ण है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, लय कितने प्रकार के होते हैं? लय तीन प्रकार के होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, ख्याल गायक में किस प्रकार के ताल वाद्य का प्रयोग होता है? तबला का प्रयोग होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तबला। अगला क्वेश्चन, मुख्य स्वर कितने होते हैं? मुख्य स्वर कितने होते हैं? इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा। अगला क्वेश्चन, तबला वादक में आकार में सबसे छोटी रचना को क्या कहते हैं? तबला वादक में आकार में सबसे छोटी रचना को मोहरा कहते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा मोहरा। अगला क्वेश्चन, धमार गायिका के साथ कौन सी ताल बजाई जाती है? धमार गायिका के साथ कौन सी ताल बजाई जाती है? तो धमार, धमार। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। गमक के कितने भेद हैं? गमक के कितने भेद हैं? तो पंद्रह। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पंद्रह। अगला क्वेश्चन देखते हैं, श्रुतियां कितनी हैं? श्रुतियां कितनी हैं? तो बाईस है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा बाईस। अगला क्वेश्चन, राग हमीर की जाति, राग हमीर की जाति कौन सी है? संपूर्ण, संपूर्ण। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल कितने स्वर होते हैं? शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल बारह स्वर होते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भूपाली का वादी स्वर क्या है? भूपाली का वादी स्वर म है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा म। अगला क्वेश्चन, चल स्वर कितने हैं? चल स्वर पांच है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा पांच। अगला क्वेश्चन, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा गीत के लेखक कौन है?
सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा गीत के लेखक कौन है? इस गीत के लेखक मोहम्मद इकबाल है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा मोहम्मद इकबाल। अगला क्वेश्चन, राग में कौन सा स्वर कभी भी वर्जित नहीं होता? राग में षडज स्वर कभी भी वर्जित नहीं होता। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा षडज। अगला क्वेश्चन, वे स्वर समूह जिससे राग स्पष्ट होता है क्या कहलाता है? वे स्वर समूह जिससे राग स्पष्ट होता है वे क्या कहलाता है? तो पकड़। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पकड़। अगला क्वेश्चन, संगीत में वर्ण कितने हैं? संगीत में वर्ण कितने होते हैं? तो छह होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, स्वर अंतराल कितने प्रकार के होते हैं? स्वर अंतराल कितने प्रकार के होते हैं? इसका आंसर भी आप कमेंट में बताइएगा। किस राग में कोमल रे प्रयुक्त है? तो भैरव राग में कोमल रे प्रयुक्त है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा भैरव राग। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कंठे जी महाराज का जन्म कब हुआ? कंठे जी महाराज का जन्म कब हुआ? तो सन 1880 में हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठुमरी गायकी के साथ कौन सा ताल वाद्य बजाया जाता है? ठुमरी गायकी के साथ तबला वादक बजाया जाता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा तबला वाद्य बजाया जाता है। अगला क्वेश्चन, संगीत रत्नाकर का प्रथम अध्याय क्या है? संगीत रत्नाकर का प्रथम अध्याय क्या है? तो स्व अध्याय है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा स्व अध्याय। अगला क्वेश्चन, राग मालकौंस से वर्जित स्वर क्या है? राग मालकौंस में वर्जित स्वर क्या है? तो रे प है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हिंदुस्तानी संगीत में किसकी संख्या दस है? हिंदुस्तानी संगीत में किसकी संख्या दस है? तो थाट की। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा थाट। अगला क्वेश्चन, इनमें से गर्जनी क्या है?
इनमें से गर्जनी क्या है? तो श्रुति है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। संगीत रत्नाकर में कितने विकृत स्वर बताए गए हैं? संगीत रत्नाकर में बारह विकृत स्वर बताए गए हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा बारह। अगला क्वेश्चन, चार ताल में कितनी खाली का प्रयोग होता है? चार ताल में कितनी खाली का प्रयोग होता है? चार। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन, बेगम अख्तर की मृत्यु कब हुई? बेगम अख्तर की मृत्यु 30 अक्टूबर 1974 में हुई। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंजाब घराने के प्रसिद्ध तबला वादक उर्फ जाकिर हुसैन के गुरु कौन है? पंजाब घराने के प्रसिद्ध तबला वादक उर्फ जाकिर हुसैन के गुरु कौन है? तो अल्लाह रखा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा अल्लाह रखा। अगला क्वेश्चन, ताल झपताल में कितनी मात्राएं हैं? ताल झपताल में कितनी मात्राएं हैं? तो दस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दस मात्राएं हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुस्तक तबला शास्त्र के लेखक का नाम बताएं। पुस्तक तबला शास्त्र के लेखक का नाम मधुकर गणेश गोडबोले हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित रविशंकर किस घराने से संबंधित है? इसका भी आंसर आप कमेंट में बताइएगा। अगला क्वेश्चन, तानसेन के बचपन का नाम क्या था? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा तन्ना मिश्र। अगला क्वेश्चन, श्रुति कितनी है? श्रुति कितनी है? तो बाईस है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, गान के कितने प्रकार हैं? गान के कितने प्रकार हैं? तो दो। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दो प्रकार के हैं। अगला क्वेश्चन, सारंगी किस वर्ग का वाद है? सारंगी किस वर्ग का वाद है? तो तत्। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन, हिंदुस्तानी संगीत में कितने स्वर लगते हैं? हिंदुस्तानी संगीत में कितने स्वर लगते हैं? दस। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, छह बराबर मात्राओं के विभाग किस ताल में होते हैं? छह बराबर मात्राओं के विभाग किस ताल में होते हैं? तो चार ताल में, इसमें बारह मात्राएँ होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा चार ताल। अगला क्वेश्चन, शारव शारव स्वर समूह में कितने स्वर लगते हैं? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, सेहतार नाम किनका दिया हुआ है? सेहतार नाम किनका दिया हुआ है? तो तानसेन का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तानसेन। अगला क्वेश्चन, राग कल्याण की प्रकृति कैसी है? राग कल्याण की प्रकृति कैसी है? शांत। ऑप्शन सी इसका राइट राइट आंसर होगा शांत। अगला क्वेश्चन, शारव जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? शारव जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? तो छह। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित स्वरों में से राग देश का वादी स्वर क्या है? राग देश का वादी स्वर रे है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा रे। अगला क्वेश्चन, तानसेन का जन्म कब हुआ? तानसेन का जन्म कब हुआ? 1532 में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा 1532 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन, तानपुर में कितने तार होते हैं? तानपुर में कितने तार होते हैं? चार। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा चार होते हैं। राग काफी का वर्जित स्वर क्या है? राग काफी का वर्जित स्वर क्या है? तो इनमें से कोई नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, संगीत का संबंध किस वेद से है? संगीत का संबंध किस वेद से है? तो सामवेद से है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा सामवेद। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तानसेन के गुरु थे। तानसेन के कौन गुरु थे? तो स्वामी हरिदास। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है स्वामी हरिदास। अगला क्वेश्चन।
टी एम पटनायक क्या बजाते हैं? बजाते थे। टी एम पटनायक क्या बजाते थे? तो वायलिन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा वायलिन। अगला क्वेश्चन, तानसेन का विवाह किससे हुआ? तानसेन का विवाह किससे हुआ? तो हुसैनी से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा हुसैनी से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग केदार का वादी संवादी स्वर क्या है? राग केदार का वादी संवादी क्या है? तो म और सा। ऑप्शन सी, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा म और सा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग यमन किस थाट का राग है? राग यमन किस थाट का राग है? तो कल्याण थाट का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा कल्याण। अगला क्वेश्चन, राग भैरव की जाति क्या है? राग भैरव की जाति क्या है? संपूर्ण। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, तीन ताल की तीसरी ताली किस मात्रा पर पड़ती है? तीन ताल की तीसरी ताली किस मात्रा पर पड़ती है? तो तेरहवीं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग भीम पलासी किस थाट का राग है? राग भीम पलासी किस थाट का राग है? तो खमाज का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा खमाज। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भातखंडे का जन्म कब हुआ? भातखंडे का जन्म कब हुआ था? तो 10 अगस्त 1860 को। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुश्ताक अली खां क्या बजाते थे? मुश्ताक अली खां क्या बजाते थे? तो शहनाई। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा शहनाई। अगला क्वेश्चन, शिव कुमार शर्मा क्या बजाते हैं? शिव कुमार शर्मा क्या बजाते हैं? तो सितार। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है सितार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वामी हरिदास का जन्म कहाँ हुआ था? तो वाराणसी काशी में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा वाराणसी का काशी में। पंडित विष्णु नारायण भातखंडे की मृत्यु कब हुई? 19 सितंबर 1936 में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
भरत मुनि की रचना है। भरत मुनि की रचना कौन सी है? भरत भरत मुनि की रचना नाट्यशास्त्र है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, बेगम परवीन बेगम परवीन सुल्तान किस गायक के लिए प्रसिद्ध है? बेगम परवीन सुल्तान शास्त्रीय गायन के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा शास्त्रीय गायन के लिए। अगला क्वेश्चन, विष्णु दिगंबर पद्धति में खाली का चिन्ह क्या है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। उस्ताद बड़े गुलाम अली खां थे, क्या थे? तो एक तबला वादक थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, एक तबला वादक थे। अगला क्वेश्चन, बिहू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? बिहू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? तो असम से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा असम। अगला क्वेश्चन, किस ताल में सोलह मात्राएँ हैं? किस ताल में सोलह मात्राएँ हैं? तीन ताल में सोलह मात्राएँ हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा तीन ताल। अगला क्वेश्चन, शास्त्रोकारों ने एक सप्तक में कितनी श्रुतियाँ मानी हैं? शास्त्रकारों ने एक सप्तक में, एक सप्तक में कितनी श्रुतियाँ मानी हैं? तो इसका राइट आंसर होगा बाईस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है बाईस श्रुतियाँ मानी है। अगला क्वेश्चन, ग्राम राग जिसकी संख्या मान है। ग्राम राग जिसकी संख्या मान है तीस। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तीस। अगला क्वेश्चन, राग भीम पलासी का गायन समय क्या है? राग भीम पलासी का गायन समय सायाकाल है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा सायाकाल। अगला क्वेश्चन, स्वर मंडलन बजाने की कितनी विधियाँ पाई जाती हैं? स्वर मंडलन बजाने की कितनी विधियाँ पाई जाती हैं? तो चार। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा चार विधियाँ पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन।
अमर गायक तानसेन का गायन मंडप कहाँ है? अमर गायक तानसेन का गायन मंडप कहाँ है? तो ग्वालियर में है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ग्वालियर। अगला क्वेश्चन, भारत की मुख्य संगीत पद्धतियां कितनी हैं? भारत की मुख्य संगीत पद्धतियां दो हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दो। अगला क्वेश्चन, इनमें कौन बांसुरी वादक नहीं है? इनमें कौन बांसुरी वादक नहीं है? तो गोपाल मिश्र। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, ठुमरी गायन के साथ किस ताल का प्रयोग होता है? ठुमरी गायन के साथ किस ताल का प्रयोग होता है? तो तीन ताल का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तीन ताल। अगला क्वेश्चन, अमीर खुसरो का जन्म कब हुआ? बारह सौ तिरपन में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, सॉरी ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित भीमसेन जोशी हैं। पंडित भीमसेन जोशी क्या है? तो एक गायक हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा गायक हैं। अगला क्वेश्चन, संपूर्ण जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? संपूर्ण जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? तो सात। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा सात। अगला क्वेश्चन, संगीत संगीत में मूल स्वर कितने हैं? तो सात है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा सात। अगला क्वेश्चन, नाद की कितनी विशेषताएं हैं? नाद की कितनी विशेषताएं हैं? तो तीन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तीन विशेषताएं हैं। अगला क्वेश्चन, विकृत स्वर कितने हैं? विकृत स्वर पांच है। ऑप्शन सी इसका। रागों की कितनी जातियां होती हैं? रागों की तीन जातियां हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ताल कहराव में कितनी मात्राएं होती हैं? ताल कहराव में आठ मात्राएं होती हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित ओंकारनाथ ठाकुर किस विधा के लिए जाने जाते हैं? ऑप्शन सी गायन के लिए जाने जाते हैं।
अगला क्वेश्चन, सम किसे कहते हैं? सम ताल की प्रथम मात्रा को कहते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, ध्वनि कैसे उत्पन्न होती है? ध्वनि गाने से उत्पन्न होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, संगीत की कितनी पद्धतियां हैं? संगीत की दो पद्धतियां हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, विदुषी गिरजा देवी किस घराने की गायिका थी? ऑप्शन बी बनारस घराने की गायिका थी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस राग में रे ग ध नी कोमल स्वर का प्रयोग होता है? ऑप्शन सी भैरवी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? अमीर खुसरो का जन्म एटा में हुआ था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे का जन्म कहाँ हुआ था? पंडित विष्णु नारायण भातखंडे का जन्म महाराष्ट्र में हुआ था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, डागर बंधु किस गायक शैली से संबंधित है? ऑप्शन ए ध्रुपद से। अगला क्वेश्चन, सोनल मानसिंह का संबंध किस नृत्य से है? सोनल मानसिंह का संबंध कथक नृत्य से है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा कथक। अगला क्वेश्चन, राग हमीर किस थाट के अंतर्गत आता है? ऑप्शन ए कल्याण थाट के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन, पंडित निखिल बनर्जी कौन सा वाद्य बजाते हैं? पंडित निखिल बनर्जी सितार वाद्य बजाते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा सितार। अगला क्वेश्चन, रूपक रूपक ताल का खाली किस मात्रा पर है? ऑप्शन बी एक पर। निम्न में से किस ताल में आठ मात्राएं होती हैं? ऑप्शन बी कहराव। अगला क्वेश्चन, ध्रुपद में किस ताल का प्रयोग होता है? ऑप्शन डी एक ताल का। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित रागों में से किसमें दोनों मध्यम लगते हैं? ऑप्शन बी भीमपलासी में।
अगला क्वेश्चन, पखावज वाद कौन सी श्रेणी में आता है? ऑप्शन डी घन। अगला क्वेश्चन, पंडित विश्व मोहन भट्ट कौन सा वाद्य बजाते हैं? ऑप्शन डी वायलिन बजाते हैं। अगला क्वेश्चन, राग भैरव का वादी स्वर क्या है? ऑप्शन ए ध है। अगला क्वेश्चन, राग भीम पलासी किस थाट का राग है? काफी थाट का राग है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, संगीत रत्नाकर का प्रथम अध्याय क्या है? संगीत रत्नाकर का प्रथम अध्याय है स्व अध्याय। ऑप्शन ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग तिलक कमोद का वादी स्वर क्या है? राग तिलक कमोद का वादी स्वर ऋषभ है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग मालकौंस में वर्जित स्वर क्या है? वर्जित स्वर रे प है। ऑप्शन बी इसका राइट होगा, राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग तिलंग किस थाट का राग है? राग तिलंग खमाज थाट का राग है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, खमाज। अगला क्वेश्चन, ताल की उत्पत्ति कैसे हुई? ताल की उत्पत्ति ढोलक से हुई। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, ढोलक से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ताल धमार में कितने विभाग होते हैं? ताल धमार में चार विभाग होते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर किसके लिए जाने जाते हैं? ऑप्शन ए गायक के लिए जाने जाते हैं। अगला क्वेश्चन, सुलताल में कितनी मात्राएं होती हैं? ऑप्शन बी दस मात्राएं होती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, औड़व षाड़व जाति के रागों में कितने स्वर लगते हैं? ऑप्शन बी पांच छह। अगला क्वेश्चन, उस्ताद अली अकबर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? ऑप्शन ए सितार इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, आड़ा चार ताल में कितनी मात्राएं होती हैं?
आड़ा चार ताल में चौदह मात्राएं होती हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा चौदह। अगला क्वेश्चन, राग केदार की जाति क्या है? राग केदार की जाति औड़व संपूर्ण है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग काफी का संवादी स्वर क्या है? राग काफी का संवादी स्वर रे है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा रे। अगला क्वेश्चन, राग खमाज की जाति क्या है? राग खमाज की जाति षाड़व संपूर्ण है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें दोनों निषाद लगते हैं? देश में दोनों निषाद लगते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग देश का संवादी स्वर क्या है? राग देश का संवादी स्वर प है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग कमोद किस जाति का राग है? राग कमोद संपूर्ण जाति का है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा संपूर्ण। राग बागेश्वरी किस थाट का राग है? राग बागेश्वरी काफी थाट का राग है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा काफी। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। ठुमरी के लिए प्रसिद्ध शहर कौन सा है? ठुमरी के लिए प्रसिद्ध शहर बनारस है। ऑप्शन सी बनारस। अगला क्वेश्चन, शारव जाति के राग में कितने स्वर लगते हैं? शारव जाति के रागों में छह स्वर लगते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, स्वर लिपि पद्धति को किसने प्रचलित किया? स्वर लिपि पद्धति को पंडित भातखंडे ने प्रचलित किया। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा पंडित भातखंडे। अगला क्वेश्चन, राग सूचक स्वर समुदाय को क्या कहते हैं? राग सूचक स्वर समुदाय को वादी कहते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा वादी। अगला क्वेश्चन, एक सप्तक में कितने स्वर होते हैं? एक सप्तक में सात स्वर होते हैं। ऑप्शन सी सात। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तानसेन ध्रुपद की किस वाणी के गायक थे? तानसेन ध्रुपद डागुर वाणी के गायक थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग भूपाली में कौन से दो स्वर नहीं लगते हैं? राग भूपाली में दो स्वर कौन से नहीं लगते हैं? तो म नी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन, आसावरी थाट के अंतर्गत कौन सा राग आता है? आसावरी थाट के अंतर्गत जौनपुरी राग आता है। ऑप्शन ए जौनपुरी। अगला क्वेश्चन, राग में नहीं लगने वाले स्वर को क्या कहते हैं? राग में नहीं लगने वाले स्वर को वर्जित कहते हैं। ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, चार ताल में कितनी तालियाँ होती हैं? चार ताल में छह तालियाँ होती हैं। ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, उस्ताद बिस्मिल्लाह खां कौन सा वाद्य बजाते हैं? उस्ताद बिस्मिल्लाह खां शहनाई बजाते थे। सॉरी, ऑप्शन में नहीं है, इसका आंसर होगा शहनाई। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ध्रुपद में कितनी वाणियाँ हैं? ध्रुपद में छह वाणियाँ हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग मालकौंस की जाति क्या है? राग मालकौंस की जाति औड़व औड़व है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, ये औड़व है, औड़व औड़व। अगला क्वेश्चन, झप ताल में कितनी तालियाँ होती हैं? झप ताल में तीन तालियाँ होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ताल कहराव का प्रयोग किस शैली के साथ होता है? ताल कहराव का प्रयोग सुगम संगीत के साथ होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, सुगम संगीत। अगला क्वेश्चन, राग केदार किस थाट के अंतर्गत आता है? राग केदार कल्याण थाट के अंतर्गत आता है। ऑप्शन ए कल्याण। अगला क्वेश्चन, हिंदुस्तानी संगीत में कितने थाट होते हैं? हिंदुस्तानी संगीत में दस थाट होते हैं। ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, ख्याल के कितने प्रकार हैं? ख्याल के दो प्रकार हैं। ऑप्शन बी इसका राइट, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दो। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसमें दोनों निषाद लगते हैं? भीम पलासी में दोनों निषाद लगते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग अल्हेया बिलावल का गायन समय क्या है? राग अल्हेया बिलावल का गायन समय प्रातःकाल है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, चौताल में कितनी मात्राएँ होती हैं? चौताल में बारह मात्रा होती हैं। ऑप्शन सी।
हारमोनियम किस वर्ग का वाद है? ऑप्शन बी सुशीर। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, सुशीर वर्ग का वाद है। अगला क्वेश्चन, दादरा ताल की खाली किस मात्रा पर होती है? दादरा ताल की खाली चार मात्रा पर होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन, नाद के कितने प्रकार हैं? नाद के दो प्रकार हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग काफी सॉरी राग काफी का गायन समय क्या है? राग काफी का गायन समय मध्य रात्रि है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग देश की जाति क्या है? राग देश की जाति औरव संपूर्ण है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, चार ताल में कितने विभाग हैं? चार ताल में छह विभाग हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित रागों में से किसमें दोनों मध्यम लगते हैं? ऑप्शन बी भीम पलासी। अगला क्वेश्चन, मियां तानसेन किस राजा के दरबारी गायक थे? मियां तानसेन अकबर राजा के दरबारी गायक थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।
तो क्वेश्चन है, तीन ताल में कितने विभाग होते हैं? ऑप्शन ए है चार या दो या तीन या पाँच। तीन ताल में चार विभाग होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भीम पलासी का संवादी स्वर क्या है? ऑप्शन ए है म या प या सा या रे। भीम पलासी का संवादी स्वर सा होगा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, दादरा ताल में कितनी मात्राएँ होती हैं? सात, छ या आठ या दस। दादरा ताल में छह मात्राएँ होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस ताल में दस मात्राएँ होती हैं? एक ताल या धम्र या झपताल या रूपक। झप ताल में दस मात्राएँ होती हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग अल्हेया बिलावल का गायन समय क्या है? प्रातःकाल या सायंकाल या मध्य रात्रि या रात्रि का प्रथम पहर। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा प्रातःकाल।
अगला क्वेश्चन, राग विहाग की जाति क्या है? संपूर्ण या वक्र संपूर्ण, औडव संपूर्ण या कोई नहीं? राग विहाग की जाति औडव संपूर्ण है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन वर्ण का भेद नहीं है? आरोही या अवरोही या संचारी या अस्थाई? अस्थाई वर्ण का भेद नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस शुद्ध तान माना गया है? मिश्र तान या सपाट तान या बोल तान या वक्र तान? सपाट तान को शुद्ध तान माना गया है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्न में निम्न में से कौन बांसुरी वादक नहीं है? ऑप्शन ए है पन्नालाल घोष या हरिप्रसाद चौरसिया या रूपक रूपक कुलकर्णी या गोपाल मिश्रा। गोपाल मिश्रा बांसुरी वादक नहीं है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पंडित कृष्ण राव थे एक नर्तक या गायक या संगीतज्ञ या तबला वादक? पंडित कृष्ण राव एक गायक थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सरोदवाद को किस वर्ग में रखा गया है? तत् या अवनत या धन या सुशीर? ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तत्। अगला क्वेश्चन है, राग भीम पासी की उत्पत्ति किस थाट से हुई? कल्याण या बिलावल या काफी या खमाज? राग भीम पासी की उत्पत्ति काफी थाट से हुई। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, बांस बांसुरी किस चीज से बनी होती है? ऑप्शन ए है बांस, प्लास्टिक या कांच या अल्युमिनियम से। बांसुरी बांस से बनी होती है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग कामोद किस थाट से उत्पन्न होता है? काफी या बिलावल या कल्याण या खमाज? राग कामोद कल्याण थाट से उत्पन्न होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ताल की कितनी जातियां हैं? ऑप्शन ए है छः या पाँच या सात या आठ। ताल की पांच जातियां होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन है, उस्ताद बड़े गुलाम अली का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है लाहौर या पंजाब या बनारस या कश्मीर। उस्ताद बड़े गुलाम अली का जन्म लाहौर में हुआ था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विकृत स्वर कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन ए है दो या तीन या चार या पाँच। विकृत स्वर में विकृत स्वर दो प्रकार के होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। किस राग में दोनों निषाद लगते हैं? देश या केदार या भीम पलासी या यमन। देश राग में दोनों निषाद लगते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग भूपाली की जाति क्या है? राग भूपाली की जाति ओडव है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तीन ताल में कितनी तालियाँ होती हैं? चार, दो या तीन या पाँच। तीन ता, तीन ताल में तीन तालियाँ होती हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग विहाग किस थाट के अंतर्गत आता है? कल्याण या बिलावल या खमाज या काफी। राग विहाग बिलावल थाट के अंतर्गत आता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, ताल रूपक में कितनी मात्राएँ होती हैं? आठ, छ या सात या दस। ताल रूपक में सात मात्राएँ होती हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, वे राग जिसमें दो कोमल स्वर लगते हैं, भैरव, विहाग या खमाज या अल्हेया या बिलावल। भैरव राग है जिसमें दो कोमल स्वर लगते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग खमाज का वादी स्वर कौन सा है? म या ग या रे या ध। राग खमाज का वादी स्वर ग है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ताल एक ताल में कितनी ताली एवं खाली है? चार और दो। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है।
थाट में कितने स्वर लगते हैं? ऑप्शन ए है पाँच या छह या सात या चार। थाट में सात स्वर लगते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, षाडव संपूर्ण जाति में कितने स्वर लगते हैं? छः सात। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राग काफी का वादी स्वर क्या है? ऑप्शन ए है ग, रे, प या नी। राग काफी का वादी स्वर क्या है? उसका वादी स्वर है प। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तीन ताल में कितनी ताली खाली है? तीन एक, इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, संगीत में कितने वर्ण होते हैं? चार या दो या तीन या पाँच? संगीत में चार वर्ण होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग भैरव का थाट क्या है? खमाज या कल्याण या भैरव या बिलावल? राग भैरव का थाट भैरव है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, एक ताल एक ताल में कितनी मात्राएँ होती हैं? दस या आठ या बारह या चौदह? ताल एक ताल में बारह मात्रा होती हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। बारह मात्राएँ होती हैं। स्वरों के उतरते क्रम को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए है संचारी, आरोह या अवरोह या स्थायी। स्वरों के उतरते क्रम को अवरोह कहते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राग अल्हेया बिलावल का अंश स्वर क्या है? ऑप्शन ए है ग, ध या प या म। इसका राइट आंसर होगा ध, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी संगीत पद्धति के लेखक कौन हैं? बी एन भातखंडे या मतंग या शांगदेव या नारद? हिंदुस्तानी संगीत पद्धति के लेखक बी एन भातखंडे हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, झप ताल में खाली किस मात्रा पर होती है? ऑप्शन ए है चार या पाँच या छः या सात। झप ताल में खाली छह मात्रा पर होती है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है, किस राग में ग, नी, कोमल और बाकी स्वर शुद्ध लगते हैं? काफी या अल्हेया बिलावल या देश या यमन। काफी राग में ग, नी, कोमल और बाकी स्वर शुद्ध लगते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कौन सा राग संध्या काल में गाया जाता है? भैरव या आसावारी, जौनपुरी या बिहाग। जौनपुरी राग संध्या काल में गाया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राग मारवा किस थाट का राग है? ऑप्शन ए है कल्याण या भैरव या तोड़ी या मारवा। राग मारवा मारवा थाट का राग है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, संगीत में कितने शुद्ध स्वर होते हैं? सात या दस या आठ या पंद्रह। आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। संगीत में सात शुद्ध स्वर होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गीत गोविंद के रचयिता कौन है? जयदेव या शारंगदेव या गंगाधर या हरिप्रसाद। गीत गोविंदा गोविंद के रचयिता जयदेव है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। गीत गोविंद के रचयिता जयदेव है देव है। अगला क्वेश्चन है, तान के कितने प्रकार के होते हैं? दो, तीन या आठ या सात। तान दो प्रकार के होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राग असावरी का संवादी स्वर क्या है? ऑप्शन ए है सा, रे या ग या म। राग असावरी का संवादी स्वर ग है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में विकृत स्वरों की संख्या कितनी है? तीन या चार या पाँच या छह। हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीत में विकृत स्वरों की संख्या पाँच है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग केदार का थाट क्या है? खमाज या कल्याण या असावरी या भैरवी। राग केदार का थाट कल्याण है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, रूपक ताल में कितने विभाग हैं? दो, तीन या चार या पाँच। रूपक ताल में तीन विभाग होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन है, ताल कहराव में कितनी तालियाँ होती हैं? ऑप्शन ए है दो या एक या तीन या चार। ताल कहराव में एक तालियाँ होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग भूपाली में कौन से दो स्वर नहीं लगते? ऑप्शन ए है मध्य एवं निषाद, गंधार एवं धैवत या ऋषभ एवं पंचम, मध्य एवं पंचम। राग भूपाली में मध्य एवं निषाद स्वर नहीं लगते। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग में नहीं लगने वाले स्वर स्वर को क्या कहते हैं? वादी या समवादी या वर्जित या विवादी। राग में नहीं लगने वाले स्वर को वर्जित कहते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है रा, राग भीम पलासी का गायन समय क्या है? प्रातःकाल या सायंकाल, रात्रि या अपराह? राग भीम पलासी का गायन समय अपराह है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, संगीत रत्नाकर के लेखक कौन थे? मतंग या नारद या शारंगदेव या भरत? संगीत रत्नाकर के लेखक वो थे शारंगदेव। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित रागों में से किसमें दोनों मध्यम लगते हैं? ऑप्शन ए है देश या भीम पलासी, भैरव, केदार। इसका राइट आंसर होगा केदार, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, तिलवाड़ा ताल में कितनी मात्राएँ हैं? ऑप्शन ए है बारह या चौदह या दस या सोलह। तिलवाड़ा ताल में सोलह मात्राएँ हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग देश का संवादी स्वर क्या है? राग देश का संवादी स्वर क्या है? म या प या नी या रे। राग देश का संवादी स्वर प है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है।
ध्रुपद में कितनी वाणियां हैं? ऑप्शन ए है छः, चार या पाँच या दो। ध्रुपद में चार वाणियां हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कहराव ताल में कितने विभाग हैं? दो, तीन या एक या कोई नहीं। कहराव ताल में दो विभाग हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग यमन डैश थाट से उत्पन्न हुआ। ऑप्शन ए है कल्याण या भैरव या काफी या तोड़ी। राग यमन कल्याण थाट से उत्पन्न हुआ। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, विद्यापति गीत किस अंचल का है? मिथिला या बिहार या उड़ीसा या अरुणाचल प्रदेश। विद्यापति गीत मिथिला अंचल का है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, थाट कितने होते हैं? ऑप्शन ए है अठारह या दस या बीस या बारह। थाट दस होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, किस राग में दोनों म का प्रयोग होता है? ऑप्शन ए है यमन, केदार या देश या खमाज। इसका राइट आंसर है केदार, ऑप्शन बी। कमेंट में बताइएगा कि अगला वीडियो आपको किस सब्जेक्ट का चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, किस राग में रे एवं ध स्वर कोमल लगते हैं? ऑप्शन ए है यमन या भूपाली या भैरव या काफी। भैरव राग में रे एवं ध स्वर कोमल लगते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भरत मुनि की रचना है ताल लिपि या नाट्यशास्त्र या स्वर लिपि या भजनावली। भरत मुनि की जो रचना है वो नाट्यशास्त्र है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, चार ताल में कितनी तालियां होती हैं? ऑप्शन ए है दो या चार या तीन या पाँच। चार ताल में चार तालियां होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ताल में दो चिन्ह का क्या मतलब होता है? पहली ताली या खाली या दूसरी ताली या तीसरी ताली।
ताल में दो चिन्ह का मतलब दूसरी ताली। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, एक सप्तक में कितने स्वर होते हैं? पाँच या सात या छः या आठ? एक सप्तक में सात स्वर होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नी रे ग रे और नी रे सा किस राग का पकड़ है? भूपाली या बिहाग या यमन या भीमपलासी? नी रे ग रे नी रे सा यमन राग का पकड़ है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तीन ताल में कितनी मात्राएँ होती हैं? ऑप्शन ए है बारह या दस या सोलह या आठ। तीन ताल में सोलह मात्राएँ होती हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ख्याल में किस ताल का प्रयोग होता है? दादरा या कहराव या तीन ताल या झप ताल? ख्याल में कहराव ताल का प्रयोग होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग भैरव का गायन समय क्या है? ऑप्शन ए है प्रातःकाल या सायंकाल या अपराह्न या रात्रि। राग भैरव सुबह के समय गाया जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है प्रातःकाल। अगला क्वेश्चन है, ताल दादरा में कितने विभाग होते हैं? तीन या दो या चार या एक? ताल दादरा में दो विभाग होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है।
फर्स्ट क्वेश्चन है, राग केदार की उत्पत्ति किस थाट से हुई? राग केदार की उत्पत्ति कल्याण थाट से हुई थी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, विलायत खां का खां क्या बजाते थे? विलायत खां क्या बजाते थे? विलायत खां सितार बजाते थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पन्ना लाल घोष क्या बजाते थे? पन्ना लाल घोष बांसुरी बजाते थे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद अब्दुल करीम खां किस घराने से आते थे?
उस्ताद अब्दुल करीम खां ग्वालियर घराने से आते थे। इसका राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला क्वेश्चन है, अकबर के दरबार में नौ रत्नों में इनमें से एक कौन थे? इनमें से तानसेन थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला है, पंडित बच्चा मिश्रा क्या बजाते थे? जल तरंग बजाते थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, रविंद्रनाथ ठाकुर का जन्म कहाँ हुआ था? रविंद्रनाथ ठाकुर का जन्म बंगाल में हुआ था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, लय के कितने प्रकार है? लय के पाँच प्रकार है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। लय पाँच प्रकार के हैं। अगला क्वेश्चन है, संगीत में समय नापने को क्या कहते हैं? मात्रा कहते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पंडित विष्णु दिगंबर पलुस्कर और पंडित विष्णु नारायण भातखंडे ने संगीत को क्या दिया? स्वर लिपि पद्धति दिया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, गंधर्व महाविद्यालय कहाँ है? गंधर्व महाविद्यालय लाहौर में है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मात्राओं के अलग अलग संचय को कहते हैं। मात्राओं के अलग अलग संचयन को ताल कहते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला है, गीत के कितने प्रकार हैं? गीत के दो प्रकार हैं। ऑप्शन ए। मात्राओं के अलग अलग संचयन को कहते हैं ताल। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। गीत के कितने प्रकार हैं? इसका राइट आंसर होगा दो, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, प्रिय मार्ग किसका भेद है? गीत का। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पद रचनाओं के स्वस्वर गायन को कहते हैं।
इसका राइट आंसर गीत, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, जिस मात्रा से कोई ताल आरंभ हो वे है सम। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, सम। अगला है, धमार क्या है? धमार गायन शैली है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, धमार कितने मात्रा का होता है? धमार चौदह मात्रा का होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, ध्रुव पद आज क्या कहलाता है? ध्रुपद कह, कहलाता है, ध्रुपद, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, धमार किस काल की देन है? धमार मध्य काल की देन है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, जिस रचना में राग का पूरा लक्षण वर्णित हो वे है, वो लक्षण गीत है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मीड़ के कितने प्रकार हैं? इसका राइट आंसर दो होगा, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, जम जमा या खटका किसके द्वारा दर्शाया गया है? सा के द्वारा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सभी रागों की उत्पत्ति कितने थाटों से मान्य है? सभी रागों की उत्पत्ति दस थाटों से मान्य है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नमित क्या है? नमित क्या है? गमक है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, चंचल प्रकृति की गायन शैली कौन है? ठुमरी चंचल प्रकृति की गायन शैली है, इसीलिए इसका राइट आंसर सी है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, पंडित हरिदास स्वामी कौन थे? पंडित हरिदास स्वामी गायक थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सूल ताल कितनी मात्राओं का होता है? सूल ताल दस मात्राओं का होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, स्वरों को कंपन के साथ की जाने वाली प्रस्तुति है।
गमक स्वरों को कंपन के साथ की जाने वाली प्रस्तुति है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक ताल के कितने विभाग होते हैं? एक ताल के छह विभाग होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर दीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, सा रे ग म आदि का संक्षिप्त रूप है सरगम। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा सरगम। अगला क्वेश्चन है, त्रिताल कितनी मात्राओं का होता है? त्रिताल सोलह मात्राओं का होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, चौताल के कितने विभाग होते हैं? छह विभाग होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग बिहाग का गायन समय। राग बिहाग का गायन समय है रात्रि का प्रथम पहर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। गीत से जुड़ा हुआ सरगम है, इनमें से गर्त है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, प्राचीन काल में गमक के कितने प्रकार थे? प्राचीन काल में गमक के कितने प्रकार थे? पंद्रह थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, तिलवाड़ा ताल कितनी मात्राओं का होता है? तिलवाड़ा ताल सोलह मात्राओं का होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक ताल में कुल कितनी तालियाँ होती हैं? एक ताल में कुल चार तालियाँ होती हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, झप ताल में कुल कितनी तालियाँ होती हैं? झप ताल में तीन तालियाँ होती हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, चोप ताल में कुल कितनी तालियाँ होती हैं? चोप ताल में कुल चार तालियाँ होती हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राग देश का गायन समय है। राग देश का गायन समय रात्रि का दूसरा पहर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, दीपचंदी ताल कितनी मात्राओं का होता है? दीपचंदी ताल चौदह मात्राओं का होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग यमन किस थाट से उत्पन्न है? राग यमन भैरव थाट से उत्पन्न है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग विहाग किस थाट से उत्पन्न है?
राग विहाग बिलावल थाट से उत्पन्न है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, अमीर खुसरो को खुसरो क्यों जाने जाते थे? अमीर खुसरो क्यों जाने जाते थे? तो कंठ संगीत के लिए। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग भीम पलासी का वादी स्वर। राग भीम भीम पलासी का वादी स्वर म है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग भीम पलासी का संवादी स्वर है। राग भीम पलासी का संवादी स्वर सा है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग देश का संवादी स्वर प है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। राग अल्हेया बिलावल का वादी स्वर है वो ग है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राग बागेश्वरी किस थाट से उत्पन्न राग है? राग बागेश्वरी काफी थाट से उत्पन्न राग है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज कर दीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, अमीर खुसरो का जन्म कब हुआ? अमीर खुसरो का जन्म बारह सौ तिरपन में हुआ। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, तानसेन के बचपन का नाम क्या था? तानसेन के बचपन का नाम तन्ना मिश्रा था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, श्रुति कितने हैं? श्रुति कितने हैं? बाईस है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ये सभी क्वेश्चन आप अच्छे से याद रखिएगा और ध्यान से देखिए। पंडित भीमसेन जोशी हैं। पंडित भीमसेन जोशी हैं गायक। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, हिंदुस्तानी संगीत में कितने थाट होते हैं? हिंदुस्तानी संगीत में में दस स्वर लगते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, संपूर्ण जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? संपूर्ण जाति के रागों में कुल सात स्वर लगते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है।
शारव शारव स्वर समूह में कितने स्वर लगते हैं? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, सेहतार नाम किनका दिया हुआ है? सेहतार नाम तानसेन का दिया हुआ है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राग कल्याण की प्रकृति कैसी है? राग कल्याण की प्रकृति शांत है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। शारव जाति के रागों में कुल कितने स्वर लगते हैं? शारव जाति के रागों में कुल छह स्वर लगते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, संगीत में मूल स्वर कितने हैं? संगीत में मूल स्वर कितने हैं? संगीत में मूल स्वर सात हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, तानसेन का जन्म कब हुआ? तानसेन का जन्म 1532 में हुआ। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, तानपुर में कितने तार होते हैं? तानपुर में चार तार होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, नाद की कितनी विशेषताएं हैं? नाद की तीन विशेषताएं हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, संगीत का संबंध किस वेद से है? संगीत का संबंध सामवेद से है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, तानसेन के गुरु थे। तानसेन के गुरु थे स्वामी हरिदास। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, टी एम पटनायक क्या बजाते थे? टी एम पटनायक वायलिन बजाते थे। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, तानसेन का विवाह किससे हुआ? तानसेन का विवाह हुसैनी से हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर। और और दो Music के वीडियो हैं जो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, भातखंडे का जन्म कब हुआ था? तो भातखंडे का जन्म 10 अगस्त 1860 को हुआ था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मुश्ताक अली खां क्या बजाते थे? तो वो शहनाई बजाते थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है।
शिव कुमार शर्मा क्या बजाते थे? शिव कुमार शर्मा सितार बजाते थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, कृष्ण राव शंकर का जन्म कब हुआ था? कृष्ण राव शंकर का जन्म 26 जुलाई अठारह सौ चौरानवे में हुआ था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पंडित कृष्ण राव थे, वो क्या थे? एक नर्तक थे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, पंडित कृष्ण राव की मृत्यु कब हुई थी? पंडित कृष्ण राव की मृत्यु 2 मार्च उन्नीस सौ नवासी को हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। ये वीडियो आप ध्यान से देखिए और याद कीजिए। स्वामी हरिदास का जन्म स्थान कहाँ हुआ था? तो वाराणसी का काशी में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पंडित ओमकार नाथ ठाकुर का जन्म कब हुआ था? पंडित ओमकार नाथ ठाकुर का जन्म 25 जून 1880 को हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, मियाँ तानसेन ने किस राग की रचना की? मियाँ तानसेन ने किस राग की रचना की? मियाँ मल्हार की रचना की। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे भातखंडे की मृत्यु कब हुई? पंडित विष्णु नारायण भातखंडे की मृत्यु 19 सितंबर 1936 को हुआ था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन के पिता का क्या नाम था? अलाउद्दीन के पिता का नाम साधु खां था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन के दादा या मतलब बाबा का क्या नाम था? अलाउद्दीन के बाबा का नाम मदार खां था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा मदार खां। अगला क्वेश्चन है, भरत मुनि की रचना है। भरत मुनि की कौन सी रचना है? भरत मुनि की रचना नाट्य शास्त्र है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बेगम परवीन सुल्तान किस गायक के लिए प्रसिद्ध है? तो वो शास्त्रीय गायन के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है।
बड़े गुलाम अली खां का जन्म कब और कहाँ हुआ था? बड़े गुलाम अली खां का जन्म कब हुआ था? तो 1901 में। और कहाँ हुआ था? तो लाहौर में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, नृत्य सम्राट गोपी किशन किस नृत्य से संबंधित है? तो तांडव से संबंधित है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा तांडव। अगला क्वेश्चन है, विष्णु दिगंबर पद्धति में खाली का चिन्ह क्या है? तो खाली का चिन्ह ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद फैजा खां किस घराने से आते थे? तो वे आगरा से आते थे। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, उस्ताद बड़े गुलाम अली खां थे, वो क्या थे? एक तबला वादक थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, ध्रुपद को किस घराने का गायक कहा जाता है? ध्रुपद को आगरा घराने का गायक कहा जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, लय कितने प्रकार के होते हैं? लय तीन प्रकार के होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ख्याल गायक में किस प्रकार के ताल वाद्य का प्रयोग होता है? तबला का प्रयोग होता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, किस ताल में सोलह मात्राएँ हैं? तीन ताल में सोलह मात्राएँ हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, तबला वादक में आकार में सबसे छोटी रचना को क्या कहते हैं? तबला वादक में आकार में सबसे छोटी रचना को मोहरा कहते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा मोहरा। अगला क्वेश्चन है, धमार गायकी के साथ कौन सी ताल बजाई जाती है? तो धमार ता, ताल बजाई जाती है। धमार गायकी के साथ कौन सी ताल बजाई जाती है? तो धमार ताल बजाई जाती है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, शास्त्रकारों ने एक सप्तक में कितनी श्रुतियां मानी है? शास्त्रकारों ने एक सप्तक में बाईस श्रुतियां मानी है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। श्रुतियां कितनी हैं? श्रुतियां बाईस है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, राग हमीर की जाति है। राग हमीर की कौन सी जाति है? संपूर्ण संपूर्ण। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, ग्राम राग जिसकी संख्या मान है। ग्राम राग जिसकी संख्या मान है तीस। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भूपाली का वादी स्वर क्या है? भूपाली का वादी स्वर म है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, चल स्वर कितने हैं? चल चल स्वर कितने हैं? पांच है। चल स्वर पांच है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तां हमारा गीत के लेखक कौन है? सारे जहां से अच्छा गीत के लेखक मोहम्मद इकबाल हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा मोहम्मद इकबाल। अगला क्वेश्चन है, राग भीम पलासी का गायन समय क्या है? राग भीम पलासी का गायन समय सायंकाल है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा सायंकाल। अगला क्वेश्चन है, वे स्वर समूह जिससे जिससे राग स्पष्ट होता है क्या कहलाता है? वे स्वर समूह जिससे राग स्पष्ट होता है वे पकड़ कहलाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पकड़। अगला क्वेश्चन है, संगीत में वर्ण कितने हैं? संगीत में वर्ण चार है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन है, स्वर मंडरन बजाने की कितनी विधियां पाई जाती हैं? स्वर मंडरन बजाने की कितनी विधियां पाई जाती हैं? चार विधियां पाई जाती हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, किस राग में कोमल रे प्रयुक्त है?
भैरव राग में कोमल रे प्रयुक्त है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा भैरव। अगला क्वेश्चन है, कंठे जी महाराज का जन्म कब हुआ? कंठे जी महाराज का जन्म सन 1880 में हुआ था। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, अमर गायक तानसेन का गायन मंडप कहाँ है? अमर गायक तानसेन का गायन मंडप कहाँ है? तो ग्वालियर में है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, संगीत रत्नाकर का प्रथम अध्याय क्या है? उनका प्रथम अध्याय स्व अध्याय था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, राग मालकौंस में वर्जित स्वर क्या है? राग मालकौंस में वर्जित स्वर रे और प है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला क्वेश्चन है, भारत की मुख्य संगीत पद्धतियाँ कितनी हैं? भारत की मुख्य संगीत पद्धतियाँ दो है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दो। इनमें से गर्जनी क्या है? इनमें से गर्जनी श्रुति है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा श्रुति। अगला क्वेश्चन है, चल स्वर कितने हैं? चल स्वर पाँच है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, इनमें कौन बांसुरी वादक नहीं है? इनमें कौन बांसुरी वादक नहीं है? गोपाल मिश्रा, जो बांसुरी वादक नहीं है, जो बांसुरी नहीं बजाते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा गोपाल मिश्र। अगला क्वेश्चन है, चार ताल में कितनी खाली का प्रयोग होता है? चार ताल में चार खाली का प्रयोग होता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, बेगम बेगम अख्तर की मृत्यु कब हुई? बेगम अख्तर की मृत्यु 30 अक्टूबर 1974 में हुई थी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है।
पंजाब घराने के प्रसिद्ध तबला वादक उर्फ जाकिर हुसैन के गुरु कौन थे? उनके गुरु अल्लाह रखा थे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, अल्लाह रखा। अगला क्वेश्चन है, ठुमरी गायन के साथ किस ताल का प्रयोग होता है? ठुमरी गायन के साथ तीन ताल का प्रयोग होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पुस्तक तबला शास्त्र के लेखक का नाम बताएं। पुस्तक तबला शास्त्र के लेखक का नाम बताएं। तो उनके लेखक का नाम है मधुकर गणेश गोडबोले। पुस्तक तबला शास्त्र के लेखक का नाम है मधुकर गणेश गोडबोले।
चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, राग केदार का वादी संवादी क्या है? किसी भी राग का प्रधान वादी स्वर कहलाता है। किसी भी राग का प्रधान स्वर वादी कहलाता है और दूसरा प्रधान स्वर जो इसके बाद आता है वो संवादी कहलाता है। राग केदार का पूछ रहा था तो इसका आंसर होगा म और सा, यानी म मध्यम और सा षड्ज हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग यमन किस थाट का राग है? राग यमन जो है वो कल्याण थाट का राग है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा कल्याण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग भैरव की जाति क्या है? राग भैरव की जाति संपूर्ण है, इसमें सातों स्वर का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तीन ताल की तीसरी ताली किस मात्रा पर पड़ती है? तीन ताल की तीसरी ताली तेरहवीं मात्रा पर होती है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा तेरहवीं मात्रा पर। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राग भीम पलासी किस थाट का राग है? राग भीम पलासी काफी थाट का राग है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा काफी। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, स्वरों को कितने वर्गों में बांटा गया है? स्वरों को कितने वर्गों में बांटा गया है? स्वरों के कितने वर्गों में बांटा गया है? तो तीन वर्गों में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संगीत का आधार किसे माना जाता है?
संगीत का आधार स्वर को माना जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है स्वर। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे अधिक मात्राओं वाला ताल कौन सा है? सबसे अधिक मात्रा तीन ताल में होता है, इसमें सोलह मात्रा होता है। और चार ताल में, चार ताल में बारह मात्राएँ होती हैं और रूपक में सात और दादर में छः। तो सबसे अधिक मात्रा तीन ताल में होता है सोलह। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तीन ताल। अगला क्वेश्चन देखते हैं। रागों की उत्पत्ति किससे हुई? रागों की उत्पत्ति किससे हुई? रागों की उत्पत्ति किससे हुई है? तो थाट से हुई है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा थाट। अगला क्वेश्चन, षडज ग्राम की कितनी मूर्छनाएँ होती हैं? तो सात होती हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा सात। अगला क्वेश्चन देखते हैं। कोमल स्वर कितने हैं? कोमल स्वर चार हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन चौदह मात्रा की ताल है? तिलवाड़ा में सोलह मात्राएँ और चौताल में बारह मात्राएँ और तीन ताल में भी सोलह मात्राएँ हैं और धमार ताल में चौदह मात्राएँ हैं। तो इसका राइट आंसर होगा धमार, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। सबसे कम मात्राओं वाला ताल कौन सा है? तीन ताल में सोलह मात्राएँ और चार ताल में बारह और कहराव में आठ और दादरा में छः। तो सबसे कम दादरा ताल में है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा दादरा, इसमें छह मात्राएँ होती हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, बाउल लोक संगीत किस प्रदेश का है? बाउल लोक संगीत किस प्रदेश का है? बाउल लोक संगीत बंगाल प्रदेश का है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा बंगाल। अगला क्वेश्चन, राग बिहाग की जाति क्या है? राग बिहाग की जाति औड़व संपूर्ण है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन।
मुख्य स्वर कितने होते हैं? मुख्य स्वर कितने होते हैं? इसका आंसर आप कमेंट में जरूर बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गमक के कितने भेद हैं? गमक के पंद्रह भेद है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा पंद्रह। अगला क्वेश्चन, शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल कितने स्वर होते हैं? शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल कितने स्वर होते हैं? शुद्ध और कोमल मिलाकर कुल बारह स्वर होते हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा बारह। अगला क्वेश्चन, राग में कौन सा स्वर कभी भी वर्जित नहीं होता? राग में षड्ज स्वर कभी भी वर्जित नहीं होता। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा षड्ज। अगला क्वेश्चन, फूंक कर बजाए जाने वाला वाद्य इनमें से कौन सा है? फूंक कर कौन सा वाद्य यंत्र बजाया जाता है? तो ये बांसुरी है, सबसे आसान है बांसुरी, ऑप्शन बी, जो फूंक कर बजाया जाता है। अगला क्वेश्चन, स्वर अंतराल कितने प्रकार के होते हैं? इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ठुमरी गायकी के साथ कौन सा ताल वाद्य बजाया जाता है? ठुमरी के साथ कौन सा वाद्य बजाया जाता है? तो तबला बजाया जाता है, ऑप्शन डी तबला। अगला क्वेश्चन, टप्पा में किस भाषा का प्रयोग होता है? ये पंजाबी भाषा में प्रयोग होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा पंजाबी। अगला क्वेश्चन, भातखंडे स्वर लिपि पद्धति में सम के लिए क्या चिन्ह है? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हिंदुस्तानी संगीत में किसकी संख्या दस है? हिंदुस्तानी संगीत में किसकी संख्या दस होती है? तो थाट की संख्या दस होती है, ऑप्शन डी थाट। अगला क्वेश्चन, राग बिलावल का वादी स्वर क्या है? इसका राइट आंसर होगा धैवत, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, खमाज थाट के अंतर्गत आने वाला राग कौन सा है?
खमाज थाट के अंतर्गत आने वाला राग देश है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा देश। अगला क्वेश्चन, संगीत रत्नाकर में कितने विकृत स्वर बताए गए हैं? संगीत रत्नाकर में कितने विकृत स्वर बताए गए हैं? तो बारह। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा बारह। अगला क्वेश्चन, ताल झपताल में कितनी मात्राएँ हैं? ताल झपताल में कितनी मात्राएँ हैं? दस मात्राएँ हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दस। अगला क्वेश्चन, पंडित रविशंकर किस घराने से संबंधित है? इसका आंसर भी आप कमेंट में बताइएगा। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, गान के कितने प्रकार हैं? गान के कितने प्रकार हैं? गान के कितने प्रकार हैं? तो दो हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दो। अगला क्वेश्चन, छह बराबर मात्राओं के विभाग किस ताल में होते हैं? इसका आंसर होगा चार ताल। चार ताल में बारह मात्राएँ होती हैं, जो छह बराबर मात्राओं का विभाग है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा चार ताल। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में स्वरों में से राग देश का वादी स्वर क्या है? राग देश का वादी स्वर क्या है? इसका राइट आंसर होगा रे, ऑप्शन बी। स्वरों में से राग देश का वादी स्वर क्या है? रे है। अगला क्वेश्चन, नाद के कितने प्रकार होते हैं? नाद के कितने प्रकार होते हैं? तो दो होते हैं, एक होता है आहत और दूसरा होता है अनाहत। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा नाद दो प्रकार के होते हैं, आहत और अनाहत। अगला क्वेश्चन, राग भूपाली का वादी संवादी स्वर क्या है? राग भूपाली का वादी स्वर, वादी और संवादी स्वर क्या होता है? ग गंधार और ध धैवत होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। राग भूपाली का वादी संवादी स्वर क्या है? तो ग और ध है। अगला क्वेश्चन, राग अल्हया बिलावल किस थाट का राग है? राग अल्हया बिलावल किस थाट का राग है? बिलावल थाट का राग है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा बिलावल। अगला क्वेश्चन, राग देश के आरोह में कौन से दो स्वर नहीं लगते?
राग देश के आरोह में कौन से दो स्वर नहीं लगते हैं? तो ग और ध। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित भातखंडे ने रागों के गायन समय को कितने भागों में बांटा है? पंडित भातखंडे ने रागों के गायन समय को तीन भागों में बांटा है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, तीन भागों में। अगला क्वेश्चन, पंडित पलुस्कर स्वर लिपि पद्धति में सम के लिए क्या चिन्ह होता है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, राग भूपाली की जाति कौन सी है? राग भूपाली की जाति कौन सी है? तो ओढ़व और ओढ़व, ओढ़व है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा ओढ़व ओढ़व। अगला क्वेश्चन, राग काफी का वर्जित स्वर क्या है? राग काफी का वर्जित स्वर क्या है? तो इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग देश का वादी संवादी क्या है? राग देश का वादी संवादी क्या है? तो रे प है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, विकृत स्वर कितने हैं? विकृत स्वर पांच है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है पांच। अगला क्वेश्चन, एक मात्रा में दो मात्राएं बोलना कौन सी लयकारी होगी? एक मात्रा में दो मात्राएं बोलना दुगुन लयकारी होगी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा दुगुन। अगला क्वेश्चन, गत कितने प्रकार की होती है? गत दो प्रकार की होती है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा दो। अगला क्वेश्चन, राग भैरव का गायन समय क्या है? राग भैरव का गायन समय प्रातःकाल है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पंडित अनोखे लाल किस घराने से संबंधित है? पंडित अनोखे लाल बनारस घराने से संबंधित है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा बनारस। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इनमें से किस थाट में ग नी कोमल स्वरों का प्रयोग होता है?
ग, नी कोमल स्वरों का प्रयोग काफी में होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा काफी। अगला क्वेश्चन, संगीत रत्नाकर किस शताब्दी में लिखा गया? संगीत रत्नाकर तेरहवीं शताब्दी में लिखा गया। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तेरहवीं, तेरहवीं शताब्दी। अगला क्वेश्चन, एक ताल में कितने विभाग हैं? एक ताल में छह विभाग हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा छह। अगला क्वेश्चन, पंडित ओंकारनाथ ठाकुर किस घराने से संबंधित है? पंडित ओंकारनाथ ठाकुर ग्वालियर घराने से संबंधित थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ग्वालियर। अगला क्वेश्चन, राग भीम पलासी का संवादी स्वर क्या है? राग भीम पलासी का संवादी स्वर सा है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा सा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए और मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस ताल में एक खाली और दो ताली है? रूपक में एक खाली और दो ताली है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा रूपक ताल। अगला क्वेश्चन, पंडित कृष्ण राव शंकर किस घराने को प्रतिनिधित्व करते थे? पंडित कृष्ण राव शंकर किस घराने को प्रतिनिधित्व करते थे? तो ग्वालियर को। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ग्वालियर। अगला क्वेश्चन, सारंगी किस वर्ग का वाद है? सारंगी किस वर्ग का वाद है? तत् का। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा तत् का। अगला क्वेश्चन, ध्रुपद की कितनी वाणियां हैं? ध्रुपद की चार वाणियां हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा चार। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सा कर्नाटक संगीत पद्धति का ताल है? त्रिवा। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा त्रिवा। अगला क्वेश्चन, राग केदार की जाति क्या है?
राग केदार की जाति औड़व संपूर्ण है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा औड़व संपूर्ण। बिहू नृत्य किस राज्य से संबंधित है? बिहू नृत्य असम राज्य से संबंधित है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा असम। अगला क्वेश्चन, संगीत मकरंद के लेखक कौन है? संगीत मकरंद के लेखक नारद है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा नारद। अगला क्वेश्चन, राग बिलावल का संवादी क्या है? राग बिलावल का संवादी क्या है? ग है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा ग। अगला क्वेश्चन, नाद की कितनी विशेषताएं हैं? नाद की तीन विशेषताएं हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा तीन। अगला क्वेश्चन, पंडित रविशंकर के गुरु कौन थे? पंडित रविशंकर के गुरु अलाउद्दीन खां थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, राग विहाग का संवादी स्वर क्या है? राग विहाग का संवादी स्वर नी है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा नी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ताल झपताल में कितनी खालियां हैं? ताल झपताल में एक खालियां है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा एक। अगला क्वेश्चन, धमार और रूपक ताल में कितनी मात्राओं का अंतर है? धमार और रूपक ताल में कितनी मात्राओं का अंतर होता है? धमार धमार चौदह मात्रा का होता है और रूपक सात। तो धमार में से सात घटाइएगा तो सात बचेगा। तो कितना अंतर होता है? सात का। सात मात्राओं का अंतर होता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा सात। अगला क्वेश्चन, षाड़व संपूर्ण जाति के राग में कितने स्वर लगते हैं? षाड़व संपूर्ण जाति के रागों में कितने स्वर लगते हैं? तो छ सात। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा छ और सात। अगला क्वेश्चन, राग भैरव का गायन समय क्या है? राग भैरव का गायन समय क्या है? राग भैरव का गायन समय प्रातःकाल है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा प्रातःकाल। अगला क्वेश्चन।
बराबर मात्राओं वाले चार विभाग किस ताल में होते हैं? बराबर मात्राओं वाले चार विभाग किस ताल में होते हैं? बराबर मात्राओं वाले चार विभाग तीन ताल में होते हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा तीन ताल। अगला क्वेश्चन, पंडित रामचतुर मल्लिक किस घराने से आते हैं? इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा।
चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, रागों की कितनी जातियां होती है? इसका आंसर होगा तीन, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, ताल कह, कहराव में कितनी मात्राएं होती हैं? इसका आंसर होगा डी आठ। अगला क्वेश्चन, पंडित ओंकार नाथ ठाकुर किस विधा के लिए जाने जाते हैं? इसका आंसर होगा गायन, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन फोर्थ, कौन सा राग प्रातः काल में गाया जाता है? इसका आंसर होगा भैरव, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, चार ताल में कितनी विभाग है? इसका आंसर होगा डी छ। अगला क्वेश्चन, अगला अगला क्वेश्चन सिक्स्थ, सम किसे कहते हैं? इसका आंसर होगा ताल की प्रथम मात्रा को, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन सेवन, राग बिहाग किस थाट का राग है? इसका आंसर होगा बिला बिलावल, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, ध्वनि कैसे उत्पन्न होती है? इसका आंसर होगा कंपन से, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन, संगीत की कितनी पद्धतियां हैं? इसका आंसर होगा दो, ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, विदुषी गिरिराज देवी किस घराने की गायिका थी? इसका आंसर होगा बनारस, ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन इलेवेंथ, किस राग में रे ग ध नी कोमल स्वर का प्रयोग होता है? इसका आंसर होगा भैरवी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, अमीर खुसरो का जन्म कहाँ हुआ था? इस इसका आंसर
इसका आंसर आप कमेंट में बताइएगा। अगला क्वेश्चन, पंडित विष्णु नारायण भातखंडे का जन्म कहाँ हुआ था? इसका आंसर होगा महाराष्ट्र में। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, डागर बंधु किस गायन शैली से संबंधित है? इसका आंसर होगा ध्रुपद से। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन फिफ्टीन, सोनल मानसिंह का संबंध किस नृत्य से है? इसका आंसर होगा ओडिसी से। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन, एक सप्तक में कितनी त्रुटियाँ होती हैं? इसका आंसर होगा बाईस। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, किस ताल में चौदह मात्राएँ होती हैं? इसका आंसर होगा धामर ताल। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन एटीन, राग हमीर किस थाट के अंतर्गत आता है? इसका आंसर होगा कल्याण। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन नाइनटीन, पंडित निखिल बनर्जी कौन सा वाद्य बजाते हैं? इसका आंसर होगा सितार। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, रूपक ताल का खाली किस मात्रा पर है? इसका आंसर होगा एक। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी वन, राग बिहाग का वादी स्वर क्या है? इसका आंसर होगा ग। ऑप्शन ए इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी टू, एक ताल में कितनी मात्राएँ होती हैं? इसका आंसर होगा बारह। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला question, question number twenty three, निम्न में से किस ताल में आठ मात्राएँ होती हैं? इसका आंसर होगा कहराव। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फोर, ध्रुव पद में किस ताल का प्रयोग होता है? इसका आंसर होगा बी। इसका आंसर होगा चौताल। ऑप्शन बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव, हिंदुस्तानी संगीत में कितने थाट हैं? इसका आंसर होगा दस। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित रागों में में से किसमें दोनों मध्यम लगते हैं? इसका आंसर होगा भीम पलासी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन ट्वेंटी सेवन, पखवाज वाद कौन सी श्रेणी में आता है? इसका आंसर होगा सुशीर में। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी एट, पंडित विश्व मोहन भट्ट कौन सा वाद्य बजाते हैं? इसका आंसर होगा गिटार। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन, राग भैरव का वादी स्वर क्या है? इसका आंसर होगा ध। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन थर्टी, राग भीम पलासी किस थाट का राग है? इसका आंसर होगा काफी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन थर्टी वन, संगीत में वर्ण कितने हैं? इसका आंसर होगा चार। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, पंडित कृष्ण राव किस घराने से आते हैं? इसका आंसर होगा ग्वालियर से। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, संगीत रत्नाकर का प्रथम अध्याय क्या है? इसका आंसर होगा स्वाध्याय। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन थर्टी फोर, राग तिलक कामोद का वादी स्वर क्या है? इसका आंसर होगा ऋषभ। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन थर्टी फाइव, राग मालकौंस में वर्जित स्वर क्या है? इसका आंसर होगा बी रे प। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स, राग तिलंग किस थाट का राग है? इसका आंसर होगा खमाज का। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला question, question number thirty seven, ताल की उत्पत्ति कैसे हुई? इसका आंसर होगा थाप से। इसमें थोड़ा कंफ्यूजन है, आप देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी एट, ताल थमार में कितने विभाग होते हैं? इसका आंसर होगा चार। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। Question number thirty nine, Pandit Vishnu Digambar Pulsikar किस लिए जाने जाते हैं? इसका आंसर होगा गायक के लिए। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फोर्टी, सूल ताल में कितनी मात्राएं होती हैं? इसका आंसर होगा दस। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है।
अगला क्वेश्चन फोर्टी वन, ओड़वा और पार्श्वर जाति के राग में कितने स्वर लगते हैं? इसका आंसर होगा पाँच से छह, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फोर्टी टू, उस्ताद अली अकबर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? इसका आंसर होगा सरोद से, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फोर्टी थ्री, आठ चार ताल में कितनी मात्राएं मात्राएं होती हैं? इसका आंसर होगा चौदह, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फोर्टी फोर, राग केदार की जाति क्या है? इसका आंसर होगा ए ओड़वा संपूर्ण, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, राग मालकौंस का वादी स्वर क्या है? इसका आंसर होगा म, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फोर्टी सिक्स, राग काफी का संवादी स्वर क्या है? इसका आंसर होगा सा, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फोर्टी सेवन, राग खमाज की जाति क्या है? इसका आंसर होगा षाड़व संपूर्ण, इसका राइट आंसर होगा ये ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन फोर्टी एट, निम्नलिखित में से किसमें दोनों निषाद लगते हैं? इसका आंसर होगा देश, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, राग देश का संवादी स्वर क्या है? इसका आंसर होगा प, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फिफ्टी, राग कामोद किस जाति का राग है? इसका आंसर होगा बी संपूर्ण, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फिफ्टी वन, राग बागेश्वरी किस थाट का राग है? इसका आंसर होगा काफी, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फिफ्टी टू, राग कामोद का वादी स्वर क्या है? इसका आंसर होगा प, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन फिफ्टी थ्री, ठुमरी के लिए प्रसिद्ध शहर कौन सा है? इसका आंसर होगा बनारस, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन षाड़व जाति के राग में कितनी स्वर लगते हैं? इसका आंसर होगा छ। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन 55 स्वर लिपि पद्धति को किसने प्रचलित किया? इसका आंसर होगा पंडित भातखंडे ने। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन 56 रूपक ताल में कितनी मात्राएँ होती हैं? इसका आंसर होगा सात। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन 57 हिंदुस्तानी संगीत में कुल कितने थाट हैं? इसका आंसर होगा दस। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन 58 राग देश किस थाट से उत्पन्न हुआ? इसका आंसर होगा डी कल्याण। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन 59 राग सूचक स्वर समुदाय को क्या कहते हैं? इसका आंसर होगा सी पकड़। अगला क्वेश्चन सिक्सटी एक संपतक में कितने स्वर होते हैं? इसका आंसर होगा सी सात। क्वेश्चन अगला, तानसेन ध्रुपद की, की किस वाणी के गायक थे? इसका आंसर होगा खंडार वाणी। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन सिक्सटी टू फयाज खां किस घराने के गायक हुए? इसका आंसर होगा आगरा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन सिक्सटी थ्री राग भूपाली में कौन से दो स्वर नहीं लगते? इसका आंसर होगा म और नी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन सिक्सटी फोर राग मालकौंस किस जाति का राग है? इसका आंसर होगा ओड़वा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन सिक्सटी फाइव मियां तानसेन किस राजा के दरबारी गायक थे? इसका आंसर होगा अकबर के। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन असवारी थाट के अंतर्गत कौन सा राग आता है? इसका आंसर होगा जौनपुरी। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि मुझे नए वीडियो बनाने की मोटिवेशन मिलती रहे। Thank you to watching my video.